कामना, डिजायर, ये वो चीज़ है जिसके खिलाफ वार्निंग बोल लीजिए या कॉशन बोल लीजिए, एक तरीके की सावधानी दी गई है बार बार, चाहे वो वेदांत में हो या बुद्धिज्म में हो। भगवत गीता के श्लोकों में तो डायरेक्टली कहा ही गया है कि कामना ही वो कारण है जिस वजह से हम सही काम नहीं कर पाते हैं। तो क्या है ये कामना? तो आइए जानते हैं डिजायर का पूरा खेल, कामना का पूरा अर्थ आज के इस वीडियो में। कामना को समझने के लिए, डिजायर को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा भगवत गीता के अध्याय तीन, अध्याय तीन कर्म योग के दो श्लोक, श्लोक नंबर 37 एंड श्लोक नंबर 38, जिसमें कि साफ-साफ श्री कृष्ण कह रहे हैं कि कामना, डिजायर ही वो एकमात्र कारण है जिस वजह से हम चाहते हुए भी सही काम नहीं कर सकते। मतलब भगवत गीता जो एक मूल मैसेज देती है निष्काम कर्म का, अगर आप पूरी भगवत गीता को देखेंगे, एनालाइज करेंगे, तो जो वन ऑफ मूल मैसेज है, जो, जो एक की मैसेज है, one of the key messages, उनमें से एक मैसेज है, वो है निष्काम कर्म, कि सही कर्म कैसे करें जीवन में। एक सम्यक कर्म, एक बैलेंस्ड सही कर्म, उस कर्म को कहते हैं निष्काम कर्म, जिसका मैसेज देती है भगवत गीता। जैसा कि अध्याय तीन का श्लोक नंबर 37 कह रहा है, काम एष क्रोध एष रजोगुण समुद्भवः महाशनो महापापमा विद्येन मेह वैरिणम। रजोगुण से उत्पन्न हुआ यह काम ही क्रोध है, यह बहुत खाने वाला अर्थात भोगों से कभी ना अघाने वाला और बड़ा पापी है। तो ये जो काम है, ये रजोगुण से उत्पन्न जो काम है, जो कामना है, डिजायर है, वही वो मूल कारण है जिस वजह से हम चाह के भी सही काम नहीं कर पाते। दिख रहा होता है हमें तथ्य कि सही काम क्या है, वो कौन सा काम है जो कि बुला रहा है हमें, जिसमें डूब सकते हैं हम, जिसमें जब हम डूबें तो हमें फर्क नहीं पड़ेगा कि दुनिया क्या कह रही है, क्योंकि वो सही काम होगा, उसका प्रभाव हम पे अच्छा पड़ रहा होगा। तो ऐसे काम का मैसेज देती है भगवत गीता, जिसे कि निष्काम कर्म भी कहा जाता है। तो क्यों हम नहीं कर पाते निष्काम कर्म? तो उसका जो मूल कारण है वो बताया गया है कामना को, कि कामना के वजह से, डिजायर के वजह से हम नहीं कर पाते, देखते हुए भी अंधे हो जाते हैं, उस सही काम से, उस सही डिसीजन से दूर हो जाते हैं। लेकिन कैसे, आखिर कैसे कर लेती है कामना इस तरीके का जादू कि हमें ना चाहते हुए भी अपने वश में ले लेती है?
हमारी जिंदगी कामना पर चलती है। दोहरा रहा हूं, जब तक अपनी केंद्रीय चाहत नहीं बदलोगे कुछ नहीं बदलेगा। चाहत तुम्हारे मन पर क्या करती है? अनधिकृत कब्जा करती है, तो तुम्हें उससे लड़ना होता है। इसी को साधना कहते हैं।
तो वो कामना है जो करवाती है हमसे, और वो कैसे करवाती है उसका जवाब है भगवत गीता के इसी अध्याय के नेक्स्ट श्लोक में, which is अध्याय तीन श्लोक नंबर थर्टी एट, कि जिस प्रकार धुएं से अग्नि, मैल से दर्पण और जेर से गर्भ यानी कि एम्ब्रायो से वूम्ब ढका रहता है, वैसे ही काम के द्वारा ज्ञान ढक जाता है। मतलब कि कामना के द्वारा आत्मज्ञान ढक जाता है। मतलब साफ साफ श्री कृष्ण प्रोसेस भी बता रहे हैं कि कामना किस तरीके से इंसान की बुद्धि में कब्जा कर लेती है। मतलब सुख कोई भी जो एक ग्रास्प की तरह आपको अट्रैक्ट करता है कि जैसे फॉर एग्जांपल कि मैं ये चीज़ खरीद लूँगी तो मेरी ज़िंदगी जो है पूरी हो जाएगी, या ये वाला जो बंदा है इसके साथ अगर मेरी लाइफ सेट हो जाएगी तो मेरी ज़िंदगी पूरी हो जाएगी, या अगर मेरा करियर इस लेवल पे पहुंच जाए कि मैं इतना हर महीने कमाने लगूं या इतना हर साल कमाने लगूं तो मेरी ज़िंदगी पूरी हो जाएगी। तो ये कामना के एग्जाम्पल्स हैं। तो जिस तरीके से आग धुएं से ढक जाती है, जब धुआं होता है हमारे चारों तरफ, सब कुछ ब्लर्ड होता है, धुंधला होता है, तो हमें आग नहीं दिखाई देती कि आग है, दहक रही है, आग बढ़ भी सकती है। और ठीक वैसे ही जैसे दर्पण जो मिरर होता है उसको धूल ढक लेती है, और जब धूल उसे ढक लेती है तो आपका चेहरा आपको साफ नजर नहीं आता। उसी तरीके से कामना जो डिजायर है वो ह्यूमन इंटेलेक्ट को ढक लेती है, वश में कर लेती है, अपने ब्लर्ड कर देती है, धुंधला कर देती है। और जब कामना चढ़ती है तो बस एक ही चीज दिखाई देती है हमारे इंटेलेक्ट को कि किस तरीके से मैं इस कामना को पूरा करूं, बाय हुक और बाय क्रुक। वैसे तो इंसान बहुत ज्यादा खुद को डिसिप्लिन में रखने की कोशिश करता है, आलस से भरा हुआ रहता है, लेकिन जब कामना को पूरा करने के लिए वो काम करता है तब आलस भी छोटा पड़ जाता है कामना के सामने। कामना इतनी तीखी होती है, इतनी विराट होती है कि जब वो ह्यूमन इंटेलेक्ट के ऊपर कब्जा करती है तो सही गलत काम की पहचान करना तो दूर की बात, इंसान एक सेकंड के लिए रुक के ये भी नहीं सोच पाता है कि मैं सही कामना के पीछे जा भी रहा हूं या नहीं। इंसान ये भी नहीं तहकीकात करना चाहता है कि क्या यही एकमात्र कामना है जिसे मैं पूरा कर सकता हूं, या बहुत तरह की कामनाएं हो सकती है। ये इन्वेस्टिगेट भी नहीं करता इंसान कि जो मेरे सामने चीज दिख रही है, जो खुद को कामना कह रही है और मुझ में अटैक कर रही है, खुद को रूबी बता के, रूबी का हीरा बता के, कहीं वो कोई लाल पत्थर तो नहीं है, मैं आजमा के देखूं, इतना टाइम भी नहीं देती कामना। इतनी हावी हो जाती है वो, क्योंकि वो कॉन्स्टेंटली अंदर से आवाज लगा रही होती है कि मुझे पूरा करो, अभी मुझे पूरा करो। जैसे धुआं आग को ढक लेता है और हमें अंदर की आग नहीं दिखाई देती, ढक लेता है डिजायर उन नायाब तरकीबों को जो हमारा इंटेलेक्ट सोच सकता था।
उन पॉसिबिलिटीज़ को जो हमारी बॉडी एग्जिबिट कर सकती थी, जो आप अनलीश कर सकते थे, अनलॉक कर सकते थे, उन सबको ढक लेती है कामना, डिज़ायर, और इसी वजह से डेंजरस होती हैं ये कामनाएँ। लेकिन हाँ, जो मेन कारण बताया गया है कामना का, वो यही बताया गया है कि कामना उठती है उसी रजोगुण से, उसी राजसिक वृत्ति से, इंसान के मन की उसी राजसिक वृत्ति से, जो कि उसे कहती है कि इस दुनिया में मिल जाएगा उसे वो जो इतना नायाब है, जिसे कि वो ढूंढ रहा है, जिसके लिए कि वो तड़प रहा है। और जब तक वो उसे उस दुनिया से हासिल नहीं कर लेता तब तक वो खुद पूरा नहीं हो सकता, वो अधूरा है, अपूर्ण है, इसलिए वो डरा हुआ रहता है हमेशा, क्योंकि कामना कभी उससे आगे बढ़ने ही नहीं देती। डेंजरस होती है ये कामना। तो फिर आप बोलेंगे कि वेट मेघना, तो अगर कामना शिकार बना भी लेती है उस ईगो को तो क्या हो गया, वो उसे पूरा भी तो करती है। जो भी कामना सामने से बोल रही है, जो भी डील दे रही है, वो तो वो पूरा भी करती है ना, तो क्या बुराई है फिर कामना में? तो इसका आंसर यही है। उसके बाद ईगो को पता चलता है कि मैंने अपने लिए तो कुछ किया ही नहीं, कामना तो पूरी हो गई लेकिन मैं तो अभी भी अधूरा ही हूँ। तो भले ही कामना टेम्पररी आपको डील का गिफ्ट दे के सेटिस्फाई कर देगी, लेकिन उसके थोड़े ही देर बाद इतनी जोर से आपका दिल तोड़ देगी कि अब आपको आपकी नेक्स्ट कामना को पूरा करने के लिए एक और बड़ी बेट देगी कि अब आप और ज़्यादा खुद को अधूरा महसूस करने लगोगे अंदर से। डिज़ायर से बचने का एक ही रास्ता है बस, उस कामना को देख लेना, पूरी तरीके से इंक्वायर करना, एक तरीके से डाइसेक्शन कर देना उस पूरी कामना का, उसको पकड़ के, तोड़ के, मरोड़ के उसको जांच लेना, एक एक तथ्य देख लेना उस कामना के पीछे कि ठीक है ये कामना मुझे उठ रही है, लेकिन ये उठ कहाँ से रही है? अगर ये यहाँ से उठ रही है तो ये मुझे ये दे देगी, अगर ये वहाँ से उठ रही है तो मुझे वो वो दे देगी, लेकिन ये जो ये और वो है वो मुझे चाहिए क्यों? क्या अगर मैं अपना इतना amount of time, X amount of time या वाई अमाउंट ऑफ टाइम इस कामना के पीछे दूं इसे पूरा करने के लिए, तो ये जो गिफ्ट्स हैं जो कि ये कामना बोल रही है कि मुझे देगी पूरा होने के बाद, गिफ्ट ए और गिफ्ट बी, ये और वो, तो क्या ये और वो गिफ्ट ए और बी मुझे पूरा कर पाएंगे? क्या सही में मुझे वो चाहिए? क्योंकि मैं तो हर पल बदल रहा हूँ, मैं अभी उन चीज़ों को चाहता हूँ, लेकिन क्या पता एक साल बाद मैं उन चीज़ों को ना चाहता हूँ। मतलब I am changing, right? Every one of us, हर कोई बदल रहा है, हर पल बदल रहा है। तो फिर ये कामना जो भी कह रही है ये तो अभी इस मोमेंट के हिसाब से कह रही है ना, तो फ्यूचर में ये जो भी मुझे बोल रही है कि देगी वो मैं क्यों लूं? और जैसे ही आप खुद से ये सवाल पूछोगे, जैसे ही आप आपके मैं से ये सवाल पूछोगे, वैसे ही एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जवाब आपको मिलेगा और वो ये कि वेट अ मिनट, क्यों ना अगर मुझे मेरी कामना पूरी करनी हो तो मैं चूज करूं कि मुझे कौन सी कामना पूरी करनी है। मैं ऐसी कामना चुनूं जो कि प्रेजेंट मोमेंट में ही मुझे वो गिफ्ट दे दे जो कि वो फ्यूचर में देने का वादा कर रही है। ये जो कामना जो मुझे बार-बार फ्यूचर के वादे कर रही है, क्यों ना मैं उसको सामने खड़ा करूं और सीधा-सीधा फेस टू फेस बात करूं like adults, like a mature person, कि तू जो भी मुझे देना चाहती है या वादा कर रही है कि मैं अपना टाइम इन्वेस्ट करूं और तू मुझे ये गिफ्ट देगी, वो तू मुझे अभी दे, प्रेजेंट मोमेंट में दे। और जैसे ही आप ये सवाल करोगे वैसे ही आपको पता चल जाएगा, वैसे ही आपके सामने कौंध जाएगा कि वेट, इसका मतलब ये है कि ये जो काम मैं कर रहा हूँ या ये जो काम मैं कर रही हूँ, जब तक मैं ये काम कर रही हूँ बस तब तक ही मैं उस काम के रिजल्ट को भी इंजॉय कर सकती हूँ। मतलब मैं अगर अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ या अभी अगर मैं ऑफिस में बैठी हूँ, तो जो भी मैं काम कर रही हूँ, चाहे वो मैं पीडीएफ डिज़ाइन कर रही हूँ या कोई प्रेजेंटेशन की तैयारी कर रही हूँ एक अच्छे से प्रेजेंटेशन की, या मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, शूटिंग कर रही हूँ, तो यही वो टाइम पीरियड है जब मैं अपने काम को एंजॉय कर सकती हूँ। मतलब ये पूरा शूटिंग का टाइम पीरियड, ये पूरा प्रेजेंटेशन प्रिपरेशन का टाइम पीरियड। तो इसका मतलब सही कामना वही होगी जो कि मेरे काम को ही बेहतर बना दे, अभी जो मैं कर रही हूँ या कर रहा हूँ उसको ही बेहतर बना दे, इतना डुबा दे मुझे कि जैसे ही वो काम खत्म हो मुझे और डिजायर भी ना बच जाए कि अब मुझे कुछ चाहिए, इस काम से मुझे चाहिए कुछ, क्योंकि मैं तो सब कुछ एंजॉय कर चुकी हूँ, मैं सारा कुछ एंजॉय कर चुका हूँ। जब मैं वो काम कर रहा था तभी मैं एंजॉय कर रहा था, क्योंकि वो काम ही इतना अच्छा था। और इसी को कहते हैं मुमुक्षा, मुक्ति की तरफ वो अनंत यात्रा, एक निरंतर यात्रा, लगातार यात्रा जो कि एक साधक करता है एक सही काम में डूब के, निष्काम काम में डूब के, जब वो उस काम को कर रहा होता है प्रेजेंट मोमेंट में। So that was it for this video guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक करके ज़रूर जाइएगा और आप कमेंट भी कर सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है इस पूरे कॉन्सेप्ट को लेके या अपनी कामनाओं को लेके। और अगर आप रेगुलर नोटिफिकेशंस चाहते हैं मेरे सारे वीडियोस का, ताकि कोई भी वीडियो आप मिस ना करें, तो आप बेल आइकन को भी क्लिक करके जा सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसी किसी एक और वीडियो में। Till then take care of yourself, bye bye.